Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो मेरे साथ है आपके प्यारे संकल्प सर। और संकल्प सर, हम आज क्या बताने वाले हैं इस लेक्चर में?
सो, बहुत एक्साइटमेंट के साथ we are going to announce the batch for CA intermediate May 2024 new syllabus का पहला अटेम्प्ट।
या तो जैसा कि फाउंडेशन का रिजल्ट आने वाला है, तो best of luck for foundation result. और फाउंडेशन जैसे ही कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपका सीए में एक्चुअल वाला जो है वो एंट्री चालू होता है। सर इस बार है ना एक चीज है कि ये न्यू सिलेबस का पहला बैच होने वाला है।
राइट,
हर बार बच्चों के साथ में क्या होता था कि उनकी क्लासेस कंप्लीट ही नहीं होती थी, दो महीने पहले, किसी का डेढ़ महीने पहले।
हम्म, करेक्ट,
अभी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो जिनको लग रहा है छह ही सब्जेक्ट है तो क्लास थोड़ा जल्दी कंप्लीट कर ले, और क्लास जितना जल्दी कंप्लीट करेंगे उतना आपको सेल्फ रिवीजन के लिए टाइम ज्यादा मिलेगा।
राइट,
Because मेरे को ये लगता है सर, सेल्फ स्टडी और टेस्ट पेपर जब तक बच्चा नहीं देगा तब तक अच्छे मार्क्स या किसी का अगर रैंक का टारगेट है वो नहीं कर पाएगा।
हम्म,
तो सर हम जो बीबी वर्चुअल की टीम में हम कैसे इनके लिए बैच प्लान करके इनको दे रहे हैं, because बहुत सारे बच्चों के डाउट आ रहे हैं कि सर आप बता दीजिए आपके बैचेस कब से चालू हो रहे हैं, हमको क्या-क्या करना है, कैसे करना है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आज हम आपको बैच की डिटेल है वो आपको बताने वाले हैं। तो चलिए संकल्प सर, आप बैच के बारे में इनको बताइए कैसे कैसे हम करवाने वाले हैं।
सो, एक कहावत है, हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ। तो मैंने और बीबी सर ने जब एग्जाम दिया था तो P to CA INTER होता था, तो हमारे टाइम पे सिक्स सब्जेक्ट्स हुआ करते थे। एंड वही जिस तरह से हम लोग ने एग्जाम दिया है, एग्जाम को दोनों ग्रुप पास किया है, वो पूरी तरह से अब हम लोग को लग रहा है अरे यार ये तो एकदम कनेक्टेड स्ट्रैटेजी लग रही है। And that is what we are going to share with you. So morning seven A M से इवनिंग सेवन पी एम आपके लेक्चर्स होंगे, बहुत मजा आएगा आप लोग को। सो तैयार हो जाइए। आप लोग को जो एक हार्ड वर्क जो आप लोग ने सुना है सीए के स्टूडेंट्स को करना होता है, now this is the time to show your best. So group one and group two दोनों का यहाँ पे शेड्यूल है। सर आपको ग्रुप वन का शेड्यूल बताएंगे, मैं आप लोग के साथ ग्रुप टू का डिटेल में शेड्यूल डिस्कस करूंगा। And we are awaiting the rankers list.
Yes sir, मैं इनके साथ में बैच शेड्यूल है वो शेयर करने वाला हूं। लेकिन आपने बोला कि सुबह सेवन से इवनिंग सेवन, मतलब इनको लगता है बारह घंटे के लिए लेक्चर रहेंगे। नहीं, don't worry, उसके बीच में आपको छोटे-छोटे ब्रेक मिलते रहेंगे, तो आप टेंशन बिल्कुल ना लीजिए। बारह घंटे का इफेक्टिव स्टडी नहीं रहेगा, उसमें आपको ब्रेक्स मिलते रहेंगे। जैसे पहला लेक्चर हो गया, उसके बाद आपको चालीस मिनट का ब्रेक मिलेगा, जिसमें आप आराम से अपना ब्रेकफास्ट कर सकते हैं, खाना खा सकते हैं, बाकी थोड़ा रिवाइज भी कर सकते हैं, वो सब चीज़ें आप कर सकते हैं। तो आपका बैच कैसे रहने वाला है, तो आप एक काम करिए, सबसे पहले मॉर्निंग सेवन टू टेन है वो बीबी वर्चुअल में अकाउंट्स और लॉ को सर दे रखा है। तो अकाउंट्स में जैसा कि आपको पता है जुबेर सर है वो पढ़ाते हैं अकाउंट आपको, एडवांस अकाउंट अब उसका नाम है, और एडवांस अकाउंट में बहुत सारे एएस वगैरह है और वो आपको बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे। तो जुबेर सर का बैच है वो आप लीजिए, जो आपको वीक में फोर डेज के लिए रहेगा, मीन्स मंडे से थर्सडे तक सर है वो आपको अकाउंट पढ़ाएंगे। चार दिन तीन घंटे का बैच रहेगा, सात बजे से लेके दस बजे तक। और उसके बाद में चार दिन के बाद में थ्री डेज आपके लिए लॉ चलेगा।
और लॉ जो है वो रहेगा आपका फ्राइडे, सैटरडे, संडे। और लॉ कौन पढ़ाने वाला है? अंकिता बोरा मैम। और मैं बता दूं अंकिता मैम आपको बहुत अच्छे से पढ़ाने वाली है। उनकी बुक्स जो है वो मैंने खुद देखी है, उनके लेक्चर मैंने खुद देखे हैं and I am really impress with her content. उन्होंने जो कंटेंट बनाया है और आपको जो कंटेंट मिलने वाला है और जिस एनर्जी के साथ वो पढ़ाती है, that is amazing करके। So don't worry about that, law आपका ऐसे कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में सर सात से दस तक हमने अकाउंट्स और लॉ हमारा हो जाएगा, अभी अगस्त में चालू होगा और कंप्लीट हो जाएगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। आपका ये टारगेट होना चाहिए, आपके अगर बोथ ग्रुप आप ट्राई कर रहे हो, दोनों ग्रुप आपके कंप्लीट हो जाने चाहिए क्लासेस थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक, जिससे कि फोर मंथ का आपको सेल्फ स्टडी के लिए टाइम मिले। उसके बाद टेन ओ क्लॉक आपका कंप्लीट हुआ, लॉ अकाउंट आप पढ़ रहे होंगे हर वीक में। उसके बाद में टेन फोर्टी फाइव से मेरा डीटी रहेगा, तो टेन फोर्टी फाइव से मैं आपको डीटी पढ़ा रहा हूंगा और टेन फोर्टी फाइव से लेके और वन फिफ्टीन तक आपका डीटी रहेगा। ढाई घंटे हम डायरेक्ट टैक्स पढ़ रहे होंगे। वीक में कितने दिन रहेगा सर? वीक में सिक्स डेज रहेगा। संडे को हम आपको छुट्टी देंगे, don't worry, DT में संडे को छुट्टी रहेगी, थोड़ा रिविजन करिए, आराम करिए संडे को। तो मैं आपको छह दिन है वो डायरेक्ट टैक्स पढ़ाऊंगा। अब जैसे ही डायरेक्ट टैक्स आपका कंप्लीट हो जाएगा, because thirty first अक्टूबर तक मैं डायरेक्ट टैक्स कंप्लीट कर दूंगा, फिर नवंबर दिसंबर में आपको विशाल सर है, वो विशाल सर आपको आईडीटी पढ़ाएंगे, तो जिससे कि आपका टैक्सेशन वाला पेपर है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए ऊपर लॉ अकाउंट्स है वो दिसंबर तक कंप्लीट हो रहा है और टैक्सेशन आपका कंप्लीट हो रहा है, इसका मतलब आपका फर्स्ट ग्रुप है वो कंप्लीट हो जाएगा करके, ठीक है, एकदम अच्छे से आपका कंप्लीट हो जाएगा बेस्ट फैकल्टीज के साथ में। उसके साथ साथ में अगर आप बोलते हैं कि नहीं हमको आईडीटी अभी लेना है, तो हमारे पास एक मॉर्निंग बैच और अवेलेबल है अभी से, that is seven to ten है। राजकुमार सर आपको आईडीटी पढ़ाएंगे, वो आईडीटी आप मॉर्निंग करिए और उसके बाद टेन फोर्टी फाइव से लेके और वन फिफ्टीन तक आप डीटी कर सकते हैं। और लॉ में फिर आपको एक और ऑल्टरनेटिव चाहिए तो अमित पोपली सर का एक बैच है जो कि आपका आफ्टरनून टू पीएम से लेके और फोर थर्टी पीएम तक रहेगा, जिसका डिटेल आपको यहाँ पे दे रखा है। ये तो हुई फर्स्ट ग्रुप की बात, लेकिन सर हमको अभी सेकंड ग्रुप भी करना है, because छह सब्जेक्ट है, आप दे रहे हैं इंटर, तो ऑब्वियसली आपका टारगेट रहेगा कि बोथ ग्रुप जाए और बोथ ग्रुप का रिजल्ट सर अच्छा रहता है। जब भी न्यू सिलेबस आता है तो रिजल्ट अच्छा रहता है, हमेशा रिजल्ट अच्छा रहता है।
अच्छा रहता है, यस
तो आप सेकेंड ग्रुप जो है वो कौन पढ़ाने वाले हैं? तो सेकेंड ग्रुप आपको एस के सर पढ़ाने वाले हैं। S K means Sankalp Kanstiya and Shubham Keswani sir, दोनों एस के नाम से है, दोनों ही बहुत ही अच्छी फैकल्टीज है, दोनों बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं, आप दोनों को बहुत अच्छे से जानते हो। तो ये दोनों आपके तीनों सब्जेक्ट पढ़ाने वाले हैं। सर एस के सर जो है, संकल्प सर है, वो आपको कॉस्टिंग पढ़ाने वाले हैं, कॉस्टिंग बहुत टाइम से पढ़ा रहे हैं। सर का इंटरेस्ट है वो फाइनेंस में है। सर पहले जेपी मॉर्गन में थे, राइट?
करेक्ट।
सर जेपी मॉर्गन में काम किए तो इनका फाइनेंस में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है। सीए फाइनल का एसएफएम पढ़ा रहे हैं, तो इन्होंने बोला कि सर जो एफएम वाला फिफ्टी मार्क्स का पेपर है वो ही मैं ही कंप्लीट करवाऊंगा। और उसके बाद में आपका जो एफएम के साथ में जो एसएम है, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट और थियरी, थियरी शुभम सर से अच्छा कोई नहीं पढ़ा सकता, मैं बोल सकता हूं। तो शुभम सर आपको ऑडिट पढ़ाने वाले हैं और एसएम पढ़ाने वाले हैं। तो सर आप बताइए, आप सेकंड ग्रुप का शेड्यूल क्या रहेगा, कैसे बच्चों को है वो क्लास कंप्लीट होगी?
Thank you, thank you sir. So, uh, एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि सारे लेक्चर्स जो हैं आपके लिए लाइव एट होम होंगे। तो लाइव बैच है तो सबसे बेस्ट चीज़ जो लाइव बैच में होती है वो है कि doubt solving on the spot हो जाता है, अ, आप लोग का भी एक मोमेंटम बना रहता है एंड डिसिप्लिन रहता है। सो बाय डिफॉल्ट आप अच्छी तरह से पढ़ेंगे। प्लस बीच बीच में हम लोग टेस्ट कंडक्ट करते रहेंगे सो that आप लोग के भी टारगेट्स आप रेगुलर बेसिस पे मीट करते रहे। अ, फाउंडेशन का जैसे ही रिजल्ट आएगा, थोड़ा हम लोग टेंटेटिवली डेट्स रखा है बट अप्रॉक्सीमेटली इस हिसाब से हम लोग स्टार्ट एंड एंड का सोच रहे हैं। एंड तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक सब कंप्लीट करना ही है, so that you have the four months with you जिसमें आप जी जान लगा के पढ़ाई कर सकते हैं। And definitely as we said you can aim for a rank. So starting से ही दोनों ग्रुप का ही प्लान करना, because क्या है ना कि एक ही ग्रुप का सोचोगे तो कंप्लेसेंट हो जाओगे, फिर कई बार हम लोग ने देखा है कि यार स्टूडेंट वो भी ढंग से नहीं कर पाता है। उससे अच्छा अगर आप ऑन the toes रहोगे, जैसा मैंने बोला हमने भी दोनों ग्रुप दिया था इंटर में, हमारे भी छह पेपर थे, so we can actually feel, uh, all of this going through. And हम लोग ने भी same, uh, around ten to twelve hours के हमारे लेक्चर्स होते थे, so we have been through this. बहुत मजा आएगा आपको। यही टाइम है जो अब सीए बनने के बाद लगता है यार वाओ, वो टाइम पे मेहनत हो गई एंड अब वो सब का हम लोग को फल मिल रहा है। अब आप लोगों के लिए मैं डिस्कस कर रहा हूं ग्रुप टू के तीन subject. So costing and FM practical है, एंड जैसा सर ने बोला कि मेरा प्रैक्टिकल स्ट्रांग है, so I will be taking these subjects. And theory, uh, Shubham Keswani sir लेंगे and he is a champion of theory. So, uh, अगस्त में, फोर्टीन मिड अगस्त में, uh, स्टार्ट करने का प्लान है हम लोग का। सो कॉस्टिंग एंड एफएम मैं दोनों साथ में स्टार्ट करूंगा। Monday to Thursday we will keep costing का lectures, Friday Saturday we will keep FM का लेक्चर्स। जो भी छह दिन है पूरा लेक्चर्स मेरा होगा two o'clock to four thirty P M. So मस्त आप और मैं खाना खा के आएंगे एंड साथ में खाना खाने के बाद पूरी जो एनर्जी है वो अपने को बैच में डालनी है। And then five to seven P M, seven thirty P M, uh, Shubham Keswani sir लेंगे। First he will complete audit and then he will complete strategic management. So इस हिसाब से पूरा सिस्टमैटिकली प्लान्ड शेड्यूल है आप लोगों के पास। एंड आप लोगों की तरफ से और भी कुछ, uh, पॉइंट्स हो, so do let us know comment पे, so that we can give you the apt answer. But according to us बहुत मेटिकुलसली प्लान्ड शेड्यूल है। अगर आप इसको एकदम सही तरीके से फॉलो करते हो एंड then जो आपको फोर मंथ्स की लीव मिलेगी उसमें आप, अ, जैसे जैसे हम लोग रिवीजन लेक्चर्स आपको देते जाएंगे उसको आप फॉलो करोगे, definitely success is going to be yours in the first attempt itself, right sir?
Yes बिल्कुल। सो लाइक, uh, बस इंटरमीडिएट है और मैं बता दूं सर, देखो सीए में है ना, मेरे को ये लगता है कि जो इंटरमीडिएट का स्टडी पीरियड रहता है ना, वो सबसे एफर्ट ज़्यादा लगाने वाला पीरियड रहता है, because सीए फाइनल का इनका एग्जाम आएगा आर्टिकलशिप के बाद, और उसमें आर्टिकलशिप दो साल की रहेगी, उसके बाद दो साल आराम से पढ़ो फिर दो।
Correct,
और मैं बता दूं अभी आर्टिकलशिप पहले क्या होता था सर, ओल्ड सिलेबस में एक ग्रुप क्लियर कर दिया तो भी आर्टिकलशिप चालू होती थी, अब ऐसा नहीं है।
hmm,
अब कैसा है ना कि दोनों ग्रुप आप एक क्लियर करते हो उसके बाद ही आर्टिकलशिप चालू होती है।
करेक्ट,
तो इसके लिए मैं इनको बोल रहा हूँ कि आप दोनों ग्रुप ट्राई करना चाहिए, बिकॉज जब आप एक ग्रुप क्लियर करते हो फिर आप एक ग्रुप क्लियर करते हो तो आपकी आर्टिकलशिप पोस्टपोन्ड होती है।
राइट,
इसका मतलब आपका जो सीए फाइनल का एग्जाम है वो पोस्टपोन्ड हो रहा है।
पोस्टपोन हो जाएगा, right,
So just try for both the group, और बाकी हम लोग है ही आपके साथ में करके, ठीक है। तो ये बैच चालू होने वाला है। सर बैच का टेंटेटिव डेट क्या है? मैंने यहाँ पे 14 अगस्त डाला है, बट आप एक चीज ध्यान रखिए, हम बैच चालू करेंगे फाउंडेशन के रिजल्ट के 10 दिन बाद। तो जिस दिन फाउंडेशन का रिजल्ट डिक्लेयर होता है एग्जैक्टली उसके टेंथ डे के बाद में है वो आपका बैच चालू होने वाला है। अभी तक आपने इंटर की कोई भी क्लासेस नहीं ली है, बिंदास टेंशन बिल्कुल मत लीजिए करके, ठीक है। ये क्लास लीजिए और छह सब्जेक्ट ही आपके पास में, तो आराम से आपका टाइम पे सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा और आपको रिविजन के लिए, सेल्फ स्टडी के लिए बहुत अच्छे से परफेक्ट टाइम है वो आपको मिलने वाला है। अब आप बोलोगे सर इतने लंबे लेक्चर हम बैठ पाएंगे? अरे एक बात बताओ, आप जब कहीं पे भी बैच लेते हो, फिजिकल भी लेते हो, तो सर जाने आने में ट्रेवलिंग कितना टाइम लगता है?
टाइम लगता है, एग्जैक्ट,
और यहाँ पे कैसा है ना, ऐसा नहीं है कि भाई आपको सात से लेके एकदम सात बजे तक लेक्चर है, नहीं, सात से दस लिया, उसके बाद फोर्टी फाइव मिनट्स का टाइम है, फोर्टी फाइव मिनट्स के बाद ये लेक्चर है करके।
करेक्ट,
डीटी का लेक्चर जैसे ही कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में सर फोर्टी फाइव मिनट्स का टाइम है, उसके बाद में आपका लेक्चर रहेगा करके, ठीक है।
इसका ब्रेक, राइट।
उसके बाद में वापस थर्टी मिनट्स का टाइम है, उसके बाद में लेक्चर रहेगा। तो you will get the sufficient break जिसमें आप आराम से जो है वो अपने लिए टाइम निकाल सकते हैं। और संडे को बहुत सारे बैचेस का छुट्टी रहेगा करके, संडे को हो सकता है अकाउंट एक बड़ा सब्जेक्ट होता है तो उसका लेक्चर रहेगा, बाकी जितने भी बैचेस है वो संडे को छुट्टी रहेगा, जिससे कि आप थोड़ा होमवर्क कर सकते हैं, थोड़ा रिवाइज कर सकते हैं और मंडे को वापस आप हमसे मिल सकते हैं। So guys see you in lecture. तो जैसे ही आपके इंटरमीडिएट के लेक्चर चालू होने वाले हैं तब हम लोग मिलने वाले हैं and we are aiming for the rank. Okay, thanks a lot people, that's enough for today from our side.